हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे LUNC कॉइन के बारे में। एंड आज तक का सबसे बड़ा जो अपडेट है LUNC के ऊपर आज की अपडेट है। एंड ये जो अपडेट है पूरा यहाँ पे इकोनॉमी को यहाँ पे पूरा चेंज कर देगा LUNC की। एंड ये जो वीडियो है आप लोग के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप लोगों ने LUNC के अंदर होल्डिंग किया है या तो LUNC के अंदर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है LUNC terraclassic के ऊपर, जिसके ऊपर आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। थर्टी थ्री नंबर रैंक के ऊपर चल रहा है एंड अभी के टाइम पे ट्वेंटी सिक्स की रेंज के अंदर यहाँ पे जो है ट्रेड हो रहा है। एंड वॉल्यूम को देख ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर लगभग टू हंड्रेड मिलियन के आसपास में वॉल्यूम है, टेन परसेंट इसके अंदर डाउन गया है। एंड वहीं पे अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे terraclassic यूएसडीटी ustc को आप लोग यहाँ पे देखेंगे थर्टी नाइन की सीरीज यहाँ पे चल रहा है एंड यहाँ पे डंप हो रहा है। terra luna अगर आप लोग देखेंगे तो उसके अंदर भी डंप देखने को मिल रहा है, terraclassic के अंदर भी डंप देखने को मिल रहा है। तो देखिए ये जो क्या कुछ हुआ है इसके अंदर अपडेट जिसको जानना बहुत ही ज़रूरी है। इन्होंने जो है बहुत ही अच्छा एक उम्दा प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे लॉन्च कर दिए है एंड उसके ऊपर जो है अपडेट आज की इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए एंड यहाँ पे आप लोग को समझाने की मैं कोशिश करूंगा। आशा करता हूं आप लोग इसको थोड़ा बहुत समझ पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं ज़्यादा देर ना करते हुए, क्योंकि देखिए आप लोग अगर देखे होंगे ustc जो इनकी स्टेबल कॉइन, कॉइन था लूना की इकोनॉमी की, एंड यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो फिफ्टी सिक्स एंड सिक्सटी की रेंज तक इसने पंप किया था एंड उसके बाद में फिर से जो है इसके अंदर डंप देखने को मिला है। क्योंकि देखिए ये स्टेबल यहाँ पे नहीं हो पाया, बहुत ज़्यादा जो है इसके अंदर बर्निंग हुआ एंड लूना के ऊपर भी थोड़ा बहुत हम लोग को पंप देखने को मिला एंड आखिर में ये भी यहाँ पे डंप हुआ। एंड उसी टाइम अगर आप लोग इसको लूना सी को देखेंगे उसके अंदर कोई इफेक्ट आप लोग को देखने को नहीं मिला था। वो क्यों देखने को नहीं मिला था? क्योंकि देखिए इसका जो इकोनॉमी है वो बिल्कुल यहाँ पे अलग हो चुका है एंड इनका टीम जो है पूरा ये कम्युनिटी के टोकन है, तो जिसके ऊपर हम बार बार आप लोग को अपडेट दे रहे थे। तो कम्युनिटी की तरफ से यहाँ पे एक बड़ा प्रपोजल जो है यहाँ पे लाया गया है जिसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। एंड यहाँ पे देखिए एक और न्यू प्रपोजल जो है इसके अंदर इंप्लीमेंट हुआ है एंड ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट जो है अभी के टाइम पे बर्निंग होगा। एंड अभी के टाइम पे अगर आप लोग देखेंगे ऑन चेन जो बर्निंग हो रहा था, टैक्स बर्निंग वन पॉइंट टू परसेंट यहाँ पे हो रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पे इफेक्ट क्या हो रहा था, बहुत ज़्यादा जो है वॉल्यूम इसके अंदर इंक्रीजमेंट नहीं हो रहा था। अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे लूना सी की वॉल्यूम को तो अभी ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर टू हंड्रेड मिलियन के आसपास वॉल्यूम है, टू बिलियन के आसपास जो है मार्केट कैप यहाँ पे जाता था, उससे ज़्यादा जो है यहाँ पे नहीं जाता जा पा रहा था। तो जिसकी वजह से इनकी कम्युनिटी की तरफ से एक प्रपोजल यहाँ पे लॉन्च किया गया है, जिसके अंदर ये जो वन पॉइंट परसेंट बर्निंग था उसको यहाँ पे डिस्क्रीज करके 0.2 परसेंट किया गया। एंड इसको क्यों किया गया है, क्योंकि देखिए यहाँ पे जितने भी लोग इसके अंदर ट्रेडिंग करेंगे उसके अंदर जो है बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम इसके अंदर इंक्रीज होगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके अंदर ट्रेडिंग कर पाएंगे। क्योंकि देखिए ये जो 1.2% जो बर्निंग के अंदर ये फंड जो है यहाँ पे वेस्टेज हो रहा था तो वो यहाँ पे नहीं होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इसके अंदर आएंगे। तो उसी हिसाब से देखा जाए तो बर्निंग की स्पीड जो है यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा होगा, लेकिन जो बर्निंग की क्वांटिटी है वो थोड़ा सा यहाँ पे कम हो सकता है। तो जिसकी वजह से यहाँ पे इन्होंने एक और प्रपोजल जो है यहाँ पे साइन इन किया है एंड ये ऑलरेडी यहाँ पे फाइनल हो चुका है। तो ये अगर आप लोग देखेंगे Alexa ED max proposal U S D U S T N, तो इन्होंने जो है एक न्यू प्रपोजल में इसको जो है एक स्टेबल कॉइन को यहाँ पे फाइनल विजन समरी, तो ये ऑलरेडी जो है यहाँ पे फाइनल हो चुका है। तो जिसके अंदर आप लोग को क्या होगा, तो देखिए इसको थोड़ा सा आप लोग समझिए, क्योंकि देखिए 150, 50 बिलियन LUNC burn हो जाएगा immediately, 50 billion Luna C minted restake oracle reward net burn यहाँ पे लगभग 100 बिलियन के आसपास में यहाँ पे एक ही साथ के अंदर यहाँ पे हो जाएगा। क्योंकि देखिए इन्होंने क्या किया कि ये जो है एक न्यू स्टेबल कॉइन जो है यहाँ पे लॉन्चिंग कर दिए हैं। एंड यहाँ पे क्या होगा, 35 बिलियन ई E S T Luna C क्या new spread between additional burning additional BTC reserve developer competition. तो ये जो है डेवलपर के लिए यहाँ पे थोड़ा बहुत बीटीसी जो है ये लोग होल्ड करके रखेंगे, ताकि देखिए जैसे आप लोग को पता है जैसे रीपेग जो डीपेग हुआ था जिसकी वजह से लूना कॉइन के ऊपर इफेक्ट पड़ा था, तो जो, जो यहाँ पे आगे जाके देखने को ना मिले तो थोड़ा रिजर्व फंड भी ये लोग यहाँ पे रखने वाले। और इक्वल रिवार्ड पोल, तो जो रिवार्ड पोल ये लोग दे रहे थे स्टेकिंग के ऊपर 295 बिलियन वर्थ ऑफ जो है यहाँ पे जा रहा था, तो उसको भी यहाँ पे कम कर दिया गया है लगभग 50 बिलियन के आसपास में, ताकि जो लोगों के पास में यहाँ पे लूना सी आ रहा था वो जो है थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे ना आए, ताकि लोग जो है यहाँ पे ज़्यादा सेलिंग जो है यहाँ पे नहीं कर पाए। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे टोटल जो है USTN, तो इनकी जो स्टेबल कॉइन ये लूना सी के साथ में यहाँ पे रीपेक करने वाले हैं, तो उसका जो क्वांटिटी होगा 135 मिलियन टोटल होगा। एंड यहाँ पे वर्थ ऑफ जो है ये 83 मिलियन वर्थ ऑफ USDT का यहाँ पे होगा 135 मिलियन USTN। तो BTC and new capital control इसके पास में रहेगा। एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसको ये लोग कैसे देने वाले, तो देखिए इनके अंदर जो है एक airdrop यहाँ पे चलने वाला है 130 मिलियन USDT, USTN की। एंड यहाँ पे देखिए किसको मिलेगा, जो लोग यहाँ पे TBTC को एंड टू LUNC होल्डिंग यहाँ पे करते हैं। तो जो लोग यहाँ पे होल्डिंग कर रहे हैं तो उनको जो है airdrop के अंदर यहाँ पे मिलेगा वन टू थ्री करके, ये कभी भी कुछ भी यहाँ पे मिल सकता है। इसके ऊपर कोई मतलब इन्होंने ऐसा नहीं बोला कि इतना अगर आप लोग होल्ड करेंगे तो इतना मिलेगा। तो कौन सी क्वांटिटी के अंदर ये लोग क्या कुछ डिस्ट्रीब्यूशन करने वाले हैं जिसके ऊपर इन्होंने अपडेट नहीं दिया। तो फिर भी आप लोग को अगर यहाँ पे लूना सी होल्ड करे तो आप लोग को यहाँ पे जो है यूएसटीएन जो है यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये एक जो है सबसे बड़ी न्यूज़ है। एंड यहाँ पे और एक और बात अगर आप लोग देखेंगे तो जिन्होंने यूएसटीसी को इसको होल्डिंग करके रखा है तो उनके लिए जो है यहाँ पे कोई airdrop नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं ये जो है बिल्कुल कम्युनिटी टोकन यहाँ पे हो चुका है। एंड यहाँ पे टेरा की जो टीम है यूएसटीसी हो गया एंड यहाँ पे लूना टीम हो गया, तो इसके साथ में इनका जो है कोई वास्ता यहाँ पे नहीं है। तो जिसकी वजह से ये लोग इनको जो है कोई airdrop नहीं दे रहे। तो जिसकी वजह से अगर आप लोग देखेंगे यूएसटीसी की प्राइस जो है लगभग ट्वेल्व परसेंट यहाँ पे डाउन ट्रेंड के अंदर चला गया है। क्योंकि देखिए कम्युनिटी कहीं ना कहीं जो है LUNC को यहाँ पे हाइप के अंदर लेना चाहते हैं एंड यहाँ पे जो लोग लूना के अंदर इन्वेस्टमेंट करे हैं तो उसकी अंदर जो है ये लोग इसके ऊपर कोई अपडेट नहीं देना चाहते। तो ये जो है एक प्रपोजल इन्होंने साइन इन किया है एंड ये जो है आने वाले दिनों के अंदर आप लोग को देखने को मिलेगा न्यू स्टेबल कॉइन ये लोग यहाँ पे लॉन्च कर रहे हैं। एंड ये जो है सबसे बड़ी बात है, अगर आप लोग यहाँ पे लूना सी को होल्ड करें तो बहुत ही अच्छा खासा ये लोग आप लोग को प्रॉफिट आने वाला दिनों के अंदर दे सकते हैं। एंड यहाँ पे नेक्स्ट अगर आप लोग को हमने काल की वीडियो के अंदर बताया था एंड और अक्टूबर टेन को इनकी एक प्रपोजल यहाँ पे साइन हुआ है, जिसके अंदर अगर आप लोग देखेंगे कॉस्मोस कॉस्मोस के साथ में जो है इनका टीम ऑलरेडी यहाँ पे 33 परसेंट वोटिंग पावर जो है इनको दिया है five years on notification at the point Luna Classic was safe from the security validator. तो यहाँ लूना सी की सिक्योरिटी के लिए जो है ये लोगों ने कॉस्मोस के साथ पार्टनरशिप कर लिया है, कॉस्मोस चेन के साथ में। तो यहाँ पे जो है सिक्योरिटी रीजन भी ये लोग यहाँ पे टाइट कर चुके हैं। तो ये जो है सबसे बड़ी न्यूज़ है अभी के टाइम पे terraclassic LUNC के लिए। एंड देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग को बताना चाहूँगा मार्केट के अंदर सारे कॉइन के अंदर यहाँ पे डंप हो रहा है, तो जिसकी वजह से लूना सी के ऊपर भी डंप आप लोग को देखने को मिल रहा है। लेकिन आने वाला दिनों के अंदर इसके ऊपर बहुत ही बड़ा हाइप बनेगा। एंड वो क्यों बनेगा, क्योंकि देखिए इसके अंदर जैसे airdrop की अनाउंसमेंट होगा तो उसके अंदर जो है बहुत सारे लोग यहाँ पे लूना सी को होल्डिंग करने के बाद यहाँ पे करेंगे एंड होल्ड भी करेंगे। नेक्स्ट अगर बात करें बर्निंग, तो बर्निंग जैसे हंड्रेड बिलियन की एक ही साथ के अंदर बर्निंग होगा, वहां पे भी एक चांस बनेगा जिसके अंदर बड़ा पंप आप लोग को दिखेगा। तो देखिए मैं आप लोग को बताना नहीं चाहूंगा, लेकिन आप लोग खुद का रिसर्च थोड़ा सा कीजिएगा एंड अगर आप लोग चाहे तो थोड़ा बहुत जो है इसको कॉइन को यहाँ पे होल्ड करके रखिएगा। आने वाले दिनों के अंदर लूना क्लासिक के अंदर बहुत ही अच्छा खासा पंपिंग यहाँ पे देखने को मिल सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो धीरे धीरे जो है कम्युनिटी यहाँ पे वन बाय वन जो है इसके ऊपर डेवलप करने की कोशिश कर रहा है। हो सकता है ये प्लान जो है यहाँ पे फेल हो जाए या तो पास भी हो जाए एंड अगर पास होता है तो आप लोग को बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि अगर यू इनकी यूएसटीएन अगर वन डॉलर की वर्थ ऑफ यहाँ पे हो जाता है तो यहाँ पे जो है बहुत ही अच्छा खासा जो है लूना सी की यहाँ पे बर्निंग भी हो जाएगा, प्लस लूना सी की पावर भी यहाँ पे बहुत ही अच्छा खासा ग्रोथ हो जाएगा। तो इसीलिए जो है लूना सी के अंदर एक फ्यूचर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ये था कुछ लूना सी के ऊपर जो अपडेट है एंड पिछले जो भी अपडेट के ऊपर आप लोगों ने अपडेट लिया होगा एंड ये जो है पूरा न्यू अपडेट है एंड पिछले जो भी अपडेट है उसको सारे भूल के आप लोग इस जो न्यू अपडेट के साथ यहाँ पे अभी के टाइम पे लूना सी को देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये था आज की वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।